ओम स्रेगरेशाय नमन नमस्कार दर्सको आप सबी का स्वागत है आपके अपने चैनल संस्कृती ग्यान में अमवस्या का धार्मिक दिश्टी से विसेश महतों माना जाता है इस दिन इसनांदान और पित्र दोस्य मुक्ति के लिए धार्मिक कर्म किये जाते हैं हर महीने में एक बार ऑमवस्या पढ़ती है भाद्र पद मामें आने वाली अमवस्या को कि प्ठोरी आमवस्या या भादों अमवस्या करते हैं पित्रों की आत्मा त्रिप्ति के लिए महतम एकUhपा करना स्प्रेशट माना जाता है इस साल भाद्र पद माह predecessor सोम वती अमवस्या का योग बेहत दुल्लब माना गया है इसलिए इस दिन विशेष पूजा की जाती है सोमवती अमवस्या के दिन ब्रह्म मुरत में उठकर इसनान कर लेना चाहिए संभा हो तो गंगा इसनान नहीं तो घर पर ही नहाने के पानी में गंगा जल मिलाकर इसनान कर सकते हैं इसके कच्चा सूथ लपेट कर परिक्रमा करें पूजा के बाद दान आदी करना चाहिए सोमवती अमवस्या को वरत रखकर भगवान शिव और मता पार्वती की पूजा करने से सुहागिन महिलाओं को अखंड सौभाग का वरदान प्राप्त होता है सोमवती अमवस्या के दिन बंचामरे से अविश्यक करना चाहिए इस दिन पूजा के समय माता पार्वती को सिंगार की वस्तुवे अर्पित करनी चाहिए सोमवती अमवस्या के दिन सिव भगवान के समक्च चौमों की घी का दीपक जलाकर सिव चालीसा का पाड करना चाहिए साल दोजाए 24 में भाद अबर की सुबा 7 बच के 24 मिनट पर इस नान दान का समय सुबा 4 बच के 29 मिनट से सुबा 5 बच के 15 मिनट तक अभीजीत मोर्त प्राता काल 11 बच के 15 मिनट से दोपर 12 बच के 46 मिनट तक धर्सकों आप को यह जानकारी पसंद आई हो तो प्लीस हमारे चैनल को लाइक शेर और स सब्सक्राइब करना ना भूले धन्यवाई